महानुभाव, सारा ये संसार प्रपंच अनादिकाल से ये पृथ्वी जैन शास्त्र के अनुसार काल परिवर्तन की बात करते हुए कहते हैं, ऐसा काल सुखमा सुखमा, उसके बाद सुखमा, फिर सुखमा दुखमा, फिर दुखमा सुखमा, और दुखमा और दुखमा दुखमा, छह काल है। छह काल में तृतीय काल के अंत में 14वें कुलकर नाभिराजा इस देश पर राज्य करते थे और नाभिराजा की जो पट रानी थी, पत्नी थी, वो मरुदेवी थी। ये सुख से राज करते हुए रहते थे और इतने बड़े प्रतापी थे। समस्त शास्त्रों में ये लिखा, उनके नाम से अजनाभ वर्ष पहले इस देश को कहते थे। इस नाभिराजा और मरुदेवी के एक पुत्र उत्पन्न जो तीर्थंकर कहलाए, उनका जन्म हुआ। इंद्र इंद्रायणी उस बालक को क्षीर सागर के जल से सुमेर पर अभिषेक कराते हैं। अभिषेक के बाद सारे वस्त्राभूषण पहनाया। इंद्र ने उनका नाम पुरु रखा। पुरु शब्द का अर्थ है बहुत गुणवान। जब घर ले आए, पिता ने पालने में रखते समय वृषभ कहा। वृष शब्द का अर्थ है धर्म। इस पृथ्वी मंडल पर प्रथम त्याग, तपस्या, संस्कृति, ये सब उन्हीं की देन है। जब वो बड़े हो गए, नाभिराजा ने उनको राज्य दे दिया, मुकुट पहनाया। और नाभिराजा मरुदेवी बद्रीनाथ जाकर समाधि पूर्वक शरीर छोड़ा। ऐसे भागवत के टीकाकार ने स्पष्ट शब्दों में लिखा है, विदितानुराग महापुर प्रभृति जनपदो राजा नाभिरात्मजम समेत रक्षायाम मरुदेव्या विशालायाम प्रसन्न पुण्य तपसा समाधि योगेन महिमावान। वहाँ समाधि पूर्वक उन्होंने शरीर छोड़ा। आज भी बद्रीनाथ में जैन लोग यात्रार्थ जाते रहते हैं। नाभिराजा जब प्रजापति कहलाए, राज्य करने लगे, उनके समय में कल्प वृक्ष नष्ट होने से जीवन यापन की बड़ी समस्या खड़ी हुई। प्रजा घबराकर उनके चरण सानिध्य में आ गए और एक विशाल वृक्ष के नीचे बैठकर प्रजा के लिए उन्होंने कहा, अब आपको श्रम करके ही रोटी खानी होगी, जीवन चलाना होगा। इसलिए उन्होंने प्रारंभ में ये जो सामने दिखाई देता है बांस जैसे गन्ना, उसको चूसो, तृप्ति हो जाएगी। ऐसे करते रहे। इसीलिए इक्षु रस पीने से इक्ष्वाकुवंशी कहलाए। प्रजा को कहने लगे, असी मर्सी कृषि वाणिज्य और शिल्प और विद्या, ये छह के कलाएं उनको दे दी। अपने हिंस्र पशुओं से रक्षा के लिए शस्त्र दिलाए। मसी लेखन कला सिखाए, लिखने की कला, एक दूसरे के विचारों को दूसरे पास पहुंचाने के लिए कैसे लिखा जाता है, चिट्ठी वगैरह सब बता दिया। अ से लेके ह और बीच में म, अरहम, मैं कौन हूँ, ये भी जानकारी इन अक्षरों से कर लेने की बात कही। कृषि जो तीसरी विद्या है, कलम हल चलने से चलता है, इसलिए कृषि विद्या सिखाई और उन्होंने घोषणा कर दी, कृषि करो और ऋषि जीवन बिताओ, कृषि करो या ऋषि बनो। शशास कृष्यादिश सर्वस्व प्रजा, प्रजा के लिए उन्होंने कृषि खास बताया, जो शाकाहार के प्रतीक है, श्रम के प्रतीक है। और आज जो जितने भी किसान दिखते हैं और जितने भी श्रम करते हैं वो सब शाकाहारी अधिक है।
नाना तरह के फल फूल, गेहूं, चावल, ज्वार, मक्का, बाजर इत्यादि बोकर कैसे फसल, ये बात उन्होंने सिखाई। फिर एक दूसरे के पास ये माल पहुंचाने के लिए वाणिज्य विद्या जो तराजू पकड़वा दिया वो वैश्य कहलाए। फिर उसके बाद शिल्प, कपड़े बुनना, चित्रकारी इत्यादि बातें, मकान बनाना, बर्तन बनाना, ये सब बातें भी उन्होंने सिखाई। और अंत में विद्या, नाना तरह की विद्या, गारुड़ी विद्या है, हिंसक पशु को कैसे वश किया जाता है, उनको शांत किया जाता है, जहर उतारा जाता है, ये भी बता। असी मसी, कृषि, वाणी, शिल्प और विद्या, ये छह बातें उन्होंने सिखाई। और इतना ही नहीं, एक आश्चर्य की बात, उनके बेटे ने किसानों को करोड़ों हल भेंट किए जब वो चक्रवर्ती भरत बन गए थे। ऋषभदेव जब बड़े हो गए तो नंदा सुनंदा नाम के दो कन्याओं से उनका ब्याह हो गया। उनके कुक्षी से भरत बाहुबली, ब्राह्मी सुंदरी दो कन्या और भरत बाहुबली उत्पन्न। दोनों कन्याओं ने अपने पिता को हाथ जोड़ना पड़े दामाद को, इसलिए उन्होंने शादी नहीं की और अपने संयममय जीवन यापन जीवन भर करते रहे। ब्राह्मी को लिपि सिखाया, इसलिए ब्राह्मी लिपि कहलाई। दूसरे सुंदरी को गणित सिखाया, सुंदर गणित। महानुभाव भरत चक्रवर्ती को संगीत विद्या है और भी बहुत सी विद्या सिखाई। बाहुबली को कुश्ती खेलना इत्यादि बातें भी उनको भी कला, अर्थात मतलब 72 कलाओं का ज्ञान कराया। आगे चल के जब उनको लगा कि अब आयु मेरी घटती जा रही है, कितने दिन राजभोग वैभव में बैठना है, इसलिए उन्होंने, सूरदास ने भी अपने काव्य में वर्णन किया है, बहुरो ऋषभ जब बड़े भये, नाभिराज वन को गए, ऋषभराज प्रजा सुख पायो, जसता को सब जग में छायो। ऋषभराज जब वन को गए, नवसुत नवखंड नृप भये, भरत सो भरत खंड को राव करे सदाय धर्म। इसमें भरत चक्रवर्ती की जो नवी पुत्री थी कुमारी कन्या, उसके नाम से कन्याकुमारी राज्य उसको दिया, उसने शादी नहीं की थी। ऐसे वैदिक पुराणों में, स्कंद पुराण इत्यादि में लिखा है। महानुभाव सारे पृथ्वी को जीतकर भरत लोगों को सुखी बनाने के लिए एक छत्र राज्य और संगठित कर दिया और स्वतंत्रता के सत्ता भी सबको दे दी। ऋषभदेव जब छोड़ के जाने लगे राज को, तब एक बात कह गए थे अपने बेटों को, अपने आप को बदलो, दूसरे को बदलने के चक्कर में मत पड़ो। जो दूसरे को बदलने के लिए प्रयत्न करते हैं तो कलह का कारण बनता है। सास बहू को बदलना चाहती, बहू सास को बदलना चाहती, बेटा बाप को बदलना चाहता, बाप बेटे को बदलना चाहता है, राजा प्रजा को बदलना चाहता है, प्रजा राजा को बदलना चाहता है। इस तरह से एक दूसरे के बदलने के अनुशासन करने के लिए प्रयत्न करने से कलह उत्पन्न होता है। इसलिए उन्होंने कहा अपने पर आत्मानुशासन, अपने पर ही शासन करो, अपने को बदलो। फिर स्वावलंबन, अपना काम आप करो, अपना काम दूसरे को मत बताओ। ये स्वावलंबन अत्यंत महत्वपूर्ण है। जैन धर्म की विशेषता ये रही स्वावलंबन और स्वतंत्रता। और उसके बाद उन्होंने स्वतंत्रता, स्वतंत्रता का अर्थ है क्या खाना, क्या पीना, क्या पहनना, क्या पढ़ना इत्यादि स्वतंत्रता है। चौथी बात उन्होंने कही स्वच्छंदता, मन माने नहीं करना, जो दूसरों को भी उपद्रव हो जाए, दूसरे के अच्छे कार्य में बाधा डाले। कर्तव्य में धर्मः, धर्म की परिभाषा उन्होंने बता दिया। माता पिता के प्रति कर्तव्य, देश के प्रति कर्तव्य, संस्कृति के प्रति कर्तव्य, प्रजा के प्रति कर्तव्य, समाज के प्रति कर्तव्य, कर्तव्य निभाओ। कर्तव्य निभाने वाला व्यक्ति कभी भी अशांति नहीं फैला सकता, इसलिए स्वच्छंदता को मना कर दिया। उसके पश्चात उन्होंने बता दिया मुस्कराते रहो, कहीं भी दुनिया में फिरो, घूमो, रहो, पर मुस्कराते रहो, चाहे स्मशान भूमि में मुस्कराना मत छोड़ना। ये धर्मात्मा का लक्षण है। ऐसे मुस्कराने वाले धर्मात्मा व्यक्ति परमात्मा बन सकता है। तो इस तरह से प्रजा को उन्होंने उपदेश दे दिया और भरत चक्रवर्ती सिर पर मुकुट रखकर और इलाहाबाद के नदी किनारे वटवृक्ष के नीचे पंचमुष्टि केश रुच करते हुए ध्यानस्थ हो गए।
और 6 महीने के बाद आहार के लिए उठे। उनको अंतराय कर्म के कारण कुछ नहीं मिला। महानुभाव, आश्चर्य इस बात की है, जब प्रजा को विधाता कहलाए, अश्वमेध कृषि इत्यादि विद्या नाना तरह की सिखाए, बेटा नवनिधि का मालिक, षटखंडाधिपति, चक्रवर्ती, किसी बात की कमी नहीं, पर विधिवत उनको आहार न मिलने से अनेकों दिन तक उनको उपवास भ्रमण करना पड़ा। वो साधु बन गए थे, मुनि बन गए थे, निर्ग्रंथ बन गए थे, श्रमण कहलाए, महाव्रती व्रात्य कहलाए, महाव्रात्य कहलाए। अंत में हस्तिनापुर में श्रेयांस नामक राजकुमार राजा नवधा भक्ति का ज्ञान हुआ, पिछली जाति स्मरण आहार दान दिया हुआ, उन्होंने पड़गा के और इक्षु रक्ष का आहार दान दे दिया। पंचाक्षर वृष्टि हुई। वृषभदेव देश भर में भ्रमण करते रहे और भ्रमण करते करते कैलाश पर्वत से उन्होंने प्रजा को अहिंसा का उपदेश देते रहे। महानुभाव, ये कृषि युग का काल है, उसी कृषि युग के अंदर उन्होंने धर्मोपदेश दिया। एकनाथ भागवती में एक बात लिखी है, इस देश का नाम जो पड़ा, वे लिखते हैं, ऐसा तो भरताचा पुत्र, जियासी नाव भरत, ज्याच्या नामाची कीर्ती विचित्र, परम पवित्र जगा माझी। तो भरतु राहिला भूमिकेशी, म्हणून भरतवर्ष म्हणती यासी, सकल कर्मारंभी करिता संकल्पासी, जियाची नामासी स्मरताती। इस देश का जो नाम अजनाभ वर्ष होकर भरत पड़ा, जो भरत चक्रवर्ती के कारण हुआ। प्रजा का भरण पोषण करते रहे, इसलिए उनका नाम भारतवर्ष पड़ा। तो महानुभाव भरत चक्रवर्ती ने जो प्रजा पालन करते रहे, अपने पुत्रवत सब देखते रहे और किसी को दुखी होने नहीं दिया। उनके राज में कोई आके राजमहल में कोई भेंट करे, उसे दुगना उनको सत्कार के साथ माल देते थे, सत्कार करते थे, धन देते थे। ऐसे भरत चक्रवर्ती इस देश का नाम पड़ा। और खारवेल शिलालेख में उड़ीसा के अंदर भी भरतवर्ष भारतवर्ष ऐसे लिखा है, प्राकृत भाषा में, ब्राह्मी लिपि में। उसी को लेके हमारे घटना बनाने वालों ने इस देश को भारतवर्ष भरत भारत ऐसे, भरत से ही भारत ऐसे नामकरण कर दिया। और आज भी हमारे स्टैम्प में सरकारी सब इसमें भरत ही नाम से भारतवर्ष है, ये प्रचलित है और संविधान ने भी उसको मान्यता दी। इन शब्दों के साथ मैं बहुत बहुत धन्यवाद आशीर्वाद देता हूँ। आप लोग इतिहास को, पुराणों को पढ़ना चाहिए जिससे अधिक जानकारी मिले।